Welcome again in learn with dritiman. बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं Class-10 का चैप्टर 11 वीनिर्माण उढ़्योग, जिसका लास्ट पार्ट होगा ये, और इसी के साथ आपका ये चैप्टर हो जाएगा समाप्त। तो चलिए बिना देरी के करते हैं स्टार्ट। क्वेश्चन नंबर 85 है आपका, भारत में तैयार 70% कागज किससे निर्मित किए जाते हैं? भारत में जो टोटल, अ, जो कागज होते हैं वो सबसे ज्यादा जो निर्मित किए जाते हैं वो किस द्वारा, किसके द्वारा निर्मित किए जाते हैं? तो वह है गन्ने की खोई। गन्ने का जो खोई होता है उससे सबसे ज्यादा हमारे भारत देश में कागज निर्माण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में आधुनिक स्वरूप का पहला कागज उद्योग का कारखाना कहाँ स्थापित किया गया था? भारत में जो आधुनिक स्वरूप का पहला कागज कारखाना कहाँ स्थापित हुआ था? तो ये आपका श्री रामपुरा में स्थापित हुआ था। तत्पश्चात 1810 में मद्रास और 1867 में हुगली के अंदर हुआ था। जो पहला था वो श्री रामपुर में हुआ था और इसके बाद 1810 में मद्रास में हुआ था और 1867 में हुगली के अंदर हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की पहली भारतीय कागज मिल कहाँ स्थापित की गई? भारत की जो पहली भारतीय कागज मिल, याद रखिए ये भारतीय कागज मिल है, वो क्या थी? वो केवल पहला भारत में कागज का कारखाना, वो भारतीय नहीं थी, विदेशियों के द्वारा खोली गई थी, लेकिन ये पहली भारतीय कागज मिल थी जो स्थापित की गई थी और वो की गई थी लखनऊ में अठारह के अंदर, 1879 में इंडियन पेपर मिल के नाम से स्टार्ट हुई थी ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आजादी के समय कितने कागज के कारखाने भारत में स्थापित हो चुके थे? आजादी के समय कितने कागज के कारखाने भारत में स्थापित हो चुके थे? तो ये आपके 17 कारखाने थे जो आजादी, आजादी के समय स्थापित थे और 19,000 टन उत्पादन की इसकी क्षमता थी। 19,000 टन उत्पादन की इसकी क्षमता थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वर्तमान में भारत में स्थापित कारखानों की कागज उत्पादन क्षमता कितनी है? देखिए, जब भारत देश आजाद हुआ था उस वक्त इसमें जो क्षमता थी 19,000 टन थी और जब, अ, वर्तमान स्थिति है तो 128 लाख टन कागज यहाँ पर उत्पादित हो रहा है और लगभग 800 बड़े और छोटे कारखाने यहाँ पर स्थापित हो चुके हैं भारत के अंदर, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किन राज्यों में कागज के कारखाने मुख्यतः स्थापित हैं? किन राज्यों में है कागज के कारखाने? तो ये बात आप समझ सकते हैं कहाँ हो सकते हैं ये। पश्चिम बंगाल, जहाँ टीटागढ़, रानीगंज, त्रिवेणी और कोलकाता इसके लिए फेमस हैं। इसी तरह महाराष्ट्र, जिसमें मुंबई, पूना, चंद्रपुर, खपोली, पीपरी और कामपटी।
उत्तर प्रदेश के अंदर लखनऊ, मेरठ, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, पंतनगर, बस्ती, मध्य प्रदेश में भोपाल, रीवा, होशंगाबाद और कमलाई। होशंगाबाद काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अभी देखते हैं क्वेश्चंस में आगे। कर्नाटक में भद्रावती, बंगलौर, रामनगर, कृष्णराज सागर, गुजरात के अंदर सूरत, वापी, बड़ोदरा और राजकोट। ये सभी क्या हैं? ये सभी वो जगह हैं जहाँ पर कागज़ के कारखाने स्थापित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देश का अखबारी कागज़ का कारखाना कहाँ स्थित है? देश का जो अखबार जो बनता है हमारे देश पे, उसका सबसे ज़्यादा जो कागज़ का प्रोडक्शन होता है वो कारखाना कहाँ पर स्थित है? तो नेपा नगर के अंदर सर्वाधिक का अखबारी कागज़ के कारखाने स्थित हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देश का सरकारी नोट बनाने में प्रयुक्त कागज़ हेतु कारखाना कहाँ स्थापित किया गया है? देखिए, देश के सरकारी नोट आपको पता है यहाँ पर चार टोटल प्रेस हैं सरकारी नोट छापने की, लेकिन जो सरकारी नोटों के अंदर मान जो करेंसी के अंदर जो कागज प्रयुक्त होता है वो या तो विदेशों से मंगाया जाता है और या फिर हमारे देश में कहाँ बनता है, उसके लिए होशंगाबाद एक जगह है मध्य प्रदेश के अंदर, वहाँ पर इसका कारखाना स्थापित किया गया है। यानी नोट बनाने के लिए जो कागज होता है वो होशंगाबाद से या फिर विदेशों से आता है। तो हमारे देश में कौन सा है? होशंगाबाद, मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, केंद्रीय जल नियामक बोर्ड के अनुसार गोमती नदी के प्रदूषित होने के लिए कौन से उद्योग मुख्यतः जिम्मेवार हैं? केंद्रीय जल विनायक नियामक बोर्ड क्या है? इसके अनुसार जो गोमती नदी है, गोमती नदी आप जानते हैं, प्रदूषित होने के लिए कौन से उद्योग मुख्यतः जिम्मेवार हैं, किसके कारण ये गोमती नदी सबसे ज्यादा प्रदूषित हुई है? तो उसका सबसे मेन कारण आपके गन्ने और कागज के उद्योग हैं। गन्ने और कागज के उद्योग से जो अपशिष्ट निकलता है, जो वेस्टेज निकलता है, उसकी वजह से ये क्षेत्र काफी ज्यादा प्रदूषित हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में प्रदूषण व औद्योगिकरण के फलस्वरूप पक्षियों के लुप्त होने का क्या औसत है? That's a very important question. Bharat में प्रदूषण व औद्योगिकरण के फलस्वरूप पक्षियों के लुप्त होने का क्या औसत है? मतलब हमारे देश में जो प्रदूषण हो रहा है, तो प्रकृति को जो नुकसान हो रहा है उसकी वजह से, देखिए औद्योगिकरण या जो है उससे हमारी इकोनॉमी डेवलप होती है, लेकिन नेचर हमेशा स्पॉइल होने की स्थिति में रहती है। तो हम अपने नेचर को इतना स्पॉइल कर चुके हैं कि पक्षियों के लुप्त होने का जो औसत है वो प्रत्येक आठ में से एक पक्षी लुप्त होने के कगार पर आ गया है। यही इसका औसत है, प्रत्येक आठ में से एक पक्षी लुप्त होने के कगार पर है हमारे देश के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान का भारत के संपूर्ण औद्योगिक उत्पाद में कितना प्रतिशत योगदान है? राजस्थान का भारत के संपूर्ण औद्योगिक उत्पाद में कितना प्रतिशत योगदान है? देखिए राजस्थान जो है उसमें अनेकों प्रकार के खनिज वगैरह पाए जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो कृषि संबंधित सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है।
लेकिन फिर भी औद्योगिक उत्पाद में राजस्थान एक पिछड़ा राज्य है और इसी वजह से यहाँ जो टोटल योगदान है वो मात्र छः प्रतिशत का है। भारत भारत जो है, भारत में राजस्थान सबसे बड़ा राज्य है, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पर मात्र छः प्रतिशत उत्पादन, टोटल भारत में जो भी टोटल प्रोडक्शन होता है उसका मात्र छः परसेंट ही राजस्थान के द्वारा दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का सकल घरेलू उत्पाद में उद्योगों का कितना प्रतिशत है? राजस्थान का सकल घरेलू उत्पाद में उद्योगों का कितना प्रतिशत योगदान है? तो ये आपका मात्र तीस प्रतिशत है। राजस्थान का जो टोटल सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी, जो स्टेट जीडीपी है, याद रखिए भारत की जीडीपी नहीं है, ये किसकी है? ये स्टेट जीडीपी है, ठीक है। सकल घरेलू उत्पाद कहाँ का है? राजस्थान का है। और इसमें उद्योगों का कितना प्रतिशत योगदान है? तो इसमें तीस प्रतिशत योगदान उद्योगों का है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के सीसा जस्ता उद्योग से भारत के कुल उत्पाद का कितना प्रतिशत प्राप्त होता है? राजस्थान का जो सीसा जस्ता उद्योग है, जिसमें जो राजस्थान है वो काफी अग्रणी है और इसकी वजह से यहाँ पर उत्पाद कितना प्रतिशत प्राप्त होता है? तो ये आपका 95 परसेंट केवल राजस्थान से प्राप्त होता है, जो गैलेना के फॉर्मेट में मिलता है, गैलेना फॉर्मेट में मिलता है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में सीसा जस्ता के उद्योग कहाँ विकसित हुए हैं? राजस्थान में सीसा जस्ता के उद्योग कहाँ विकसित हुए हैं? तो ये आपके अरावली पर्वत के क्षेत्र में विकसित हुए हैं। यहाँ पे जाबर, देबारी जो कि उदयपुर में है, चंदेरिया चित्तौड़ में, राजपुर दरीबा और रामपुर दरीबा में ये सर्वाधिक विकसित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के कुल सीमेंट उत्पाद का कितना प्रतिशत राजस्थान से प्राप्त होता है? भारत के कुल सीमेंट उत्पाद का कितना प्रतिशत केवल राजस्थान से प्राप्त होता है? तो ये आपका 16 प्रतिशत है। यानी पूरे भारत में जितनी सीमेंट बनती है उसका 16 प्रतिशत केवल राजस्थान के अंदर प्रोडक्शन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में रत्न तराशने, आभूषणों का निर्माण करने का कार्य कहाँ किया जाता है? राजस्थान में जो रत्न तराशने या आभूषण का कार्य कहाँ किया जाता है? तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं, ये सबसे ज़्यादा जयपुर में किया जाता है। जयपुर में जौहरी बाजार बहुत फेमस है इसके लिए। जयपुर, प्रतापगढ़ और नाथद्वारा इसके अच्छे आंसर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में मूर्ति व कलात्मक सामान का कार्य कहाँ किया जाता है? राजस्थान में जो मूर्ति और कलात्मक सामान, जो आर्ट एंड कल्चर वाले जो प्रोडक्ट्स हैं, वो कहाँ पे सब सबसे ज़्यादा देखने को मिलते हैं? तो वो भी आपके जयपुर, जोधपुर और उदयपुर के अंदर देखने को मिलते हैं। जयपुर, जोधपुर और उदयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में लाख का सामान व चूड़ियों का कार्य कहाँ किया जाता है? राजस्थान में लाख का सामान और चूड़ियों का कार्य कहाँ कर, किया जाता है? तो ये आपका जयपुर और जोधपुर के अंदर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में रंगाई छपाई और बंधेज का कार्य कहाँ किया जाता है? राजस्थान में जो कपड़ों की रंगाई छपाई होती है मोस्टली बंधेज के जो कपड़े होते हैं उनका कार्य कहाँ किया जाता है? तो ये आपके बाड़मेर, पाली और सांगानेर में किया जाता है। बाड़मेर, पाली और सांगानेर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में चमड़े का सामान का कार्य कहाँ किया जाता है? देखिए चमड़े का उद्योग कहाँ सबसे सर्वाधिक विकसित है? पश्चिमी राजस्थान की तरफ विकसित है और इसी वजह से यहाँ पे जो चमड़े का सामान होगा वहाँ पर ही पशु संसाधन बहुत ज़्यादा होंगे तभी चमड़े का कार्य किया जा सकता है। तो ये कहाँ पे होगा? जोधपुर, जयपुर, अजमेर और बाड़मेर। जोधपुर, जयपुर, अजमेर और बाड़मेर के अंदर ये उद्योग विकसित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में संगमरमर की कटाई, पॉलिश व घिसाई करने की इकाइयाँ कहाँ स्थित हैं? आपको पता है राजस्थान में जो संगमरमर पाया जाता है वो बहुत अच्छी कैटेगरी का होता है, तो इसी वजह से यहाँ की जो इनके संगमरमर की कटाई, पॉलिश और घिसाई की जो इकाइयाँ हैं वो यहाँ स्थित हो गई हैं। तो वो कौन-कौन सी हैं? मकराना, सिरोही, राजनगर, चित्तौड़, उदयपुर और किशनगढ़, ये वो मुख्य इकाइयाँ हैं जो संगमरमर की कटाई, पॉलिश और घिसाई के मामले में कार्य करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में सर्वाधिक नमक उत्पादित करने वाली झील कौन सी है? भारत में सर्वाधिक नमक उत्पादन करने वाली झील कौन-कौन सी है? तो इसकी सबसे ज्यादा जो नमक उत्पादन करती है वो आपकी सांभर झील है। कौन सी झील है? सांभर झील। सांभर झील के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में सोडियम सल्फेट का कारखाना कहाँ स्थित है? राजस्थान में सोडियम सल्फेट का कारखाना कहाँ स्थित है? तो ये आपका डीडवाना के अंदर स्थित है। कहाँ पर स्थित है? डीडवाना के अंदर। इसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में मैग्नीशियम सल्फेट का कारखाना कहाँ स्थित है? राजस्थान में मैग्नीशियम सल्फेट का कारखाना कहाँ स्थित है? तो ये आपका पचपदरा के अंदर स्थित है। कहाँ पर स्थित है? पचपदरा के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सर्वाधिक भेड़ पालन किस राज्य में किया जाता है? भारत में सर्वाधिक जो भेड़ पालन है वो किस राज्य में किया जाता है? आपको पता है भेड़ पालन में जो दूध के बाद फिर आप दूध और मीट के बाद इसमें सबसे ज़्यादा जो यूज किया जाता है वो ऊन के लिए इसको मुख्य रूप से पाला जाता है। तो ये हमारे राजस्थान के अंदर ही सबसे ज़्यादा पाली जाती हैं। ठीक है, राजस्थान में सर्वाधिक भेड़ पालन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में ऊनी कंबल बनाने का कार्य कहाँ किया जाता है? जहाँ भेड़ ज़्यादा पाली जाएंगी वहीं ऊनी कपड़े भी आराम से मिलेंगे, तो ये कहाँ किया जाएगा? बीकानेर, जोधपुर, बाड़मेर और पाली में। बीकानेर, जोधपुर, बाड़मेर और पाली में ऊनी कंबल आदि बनाने का कार्य किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में तिलहन उत्पादन में राजस्थान किस स्थान पर आता है? भारत में जो तिलहन उत्पादन है उसमें राजस्थान किस नंबर पर आते हैं? तो देखिए आपको ये पता होना चाहिए तिलहन क्या होती है। तिलहन वो फसलें होती हैं, हम जानते हैं तिलहन वो फसलें हैं जहाँ से तेल निकाला जा सकता है। जैसे आपका सरसों हो गया, जैसे आपका सोयाबीन हो गया, जैसे आपके तिल हो गए, ये सभी क्या हैं? तिलहन की फसलें हैं। और तिलहन सर्वाधिक कहाँ होता है? राजस्थान में होता है। तो प्रथम स्थान इसका आता है, सर्वाधिक तिलहन उत्पादन वाला राज्य कौन सा है? आपका राजस्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में मूंगफली, सरसों, सोयाबीन, अलसी, अरंडी के तेल निकालने की इकाइयां कहाँ स्थित हैं? राजस्थान में मूंगफली, सरसों, सोयाबीन, अलसी, अरंडी का जो तेल निकालने की इकाइयां वो कहाँ स्थित हैं? तो ये आपकी अलवर, जयपुर, दौसा, कोटा और बूंदी क्षेत्र में सर्वाधिक विकसित हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में चीनी उद्योग कहाँ स्थित है? राजस्थान में जो चीनी उद्योग है वो कहाँ पर स्थित है? तो बूंदी, चित्तौड़ और भीलवाड़ा में। ये कौन सी जगह है? ये यहाँ पे गन्ना पास में होता है, क्योंकि यह हाड़ौती के पठार यानी काली मिट्टी का क्षेत्र है। तो यहाँ पे क्या होगा? गन्ना होगा, और गन्ना होगा तो चीनी के उद्योग लगेंगे, और चीनी के उद्योग लगेंगे तो यहाँ पे चीनी उद्योग का कारखाने भी लगेंगे। तो बूंदी, चित्तौड़, भीलवाड़ा क्या है? चीनी उद्योग का जगह है राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में ग्वारगम उद्योग कहाँ स्थित है? राजस्थान में जो ग्वारगम उद्योग है वो कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका चूरू, जोधपुर और बाड़मेर के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में कागज उद्योग कहाँ स्थित है? राजस्थान में जो कागज उद्योग है वो कहाँ पर स्थित है? तो राजस्थान का जो कागज उद्योग, हम पहले भी इसके बारे में बात कर चुके हैं, घोसुंडा, कोटा, भीलवाड़ा, उदयपुर और बांसवाड़ा में ये स्थित है। और इसी के साथ बच्चों ये चैप्टर होता है समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।